Hello students, welcome to Smart Education Academy. मैं मुशीर खान आज आपके लिए लेके आया हूँ Environment से रिलेटेड current affairs टॉपिक्स, जिसमें हम कवर करेंगे अप्रैल मंथ को। तो यानी कि आज के अपने इस वीडियो में हम उन सारे Environment से रिलेटेड current अफेयर्स के टॉपिक्स को कवर करेंगे जो कि हमारी अप्रैल मंथ में या तो न्यूज़ में बने रहे और या फिर कोई भी ऐसे इवेंट्स जो हमारे अप्रैल मंथ में घटे। तो यहीं से हम स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो। सबसे पहला टॉपिक अगर हम बात करें तो देखिए, first national dialogue on agri food systems. तो देखिए, ये सबसे पहला नेशनल डायलॉग हुआ है और ये कहाँ पर हुआ है? न्यू दिल्ली में। और अगर हम बात करें जैसे कि एग्री फूड सिस्टम्स की, तो ये क्या है? तो सबसे पहले जैसे कि हम बात करते हैं जैसे सस्टेनेबल और इक्विटेबल फूड सिस्टम्स को डेवलप करना, उन पाथवेज को क्रिएट करना, जिससे कि जो हमारे <clears throat> सस्टेनेबल एग्रीकल्चर के जो इनिशिएटिव्स हैं उनको अचीव किया जा सके। जैसे कि सस्टेनेबल एग्रीकल्चर है, या फिर हम बात करें अगर तो जैसे हमारे पास में कुछ अगर हम जैसे बायो फार्मिंग है, ऑर्गेनिक फार्मिंग है, तो उसको बढ़ावा देने के लिए बिल्कुल ऐसे ही हमारी सबसे पहली national dialogue on agri food systems हुई है दिल्ली में, जिसका मेन ऑब्जेक्टिव जो है वो यही है कि किस तरह से हम अपने एग्री फूड सिस्टम्स को सस्टेनेबल बना सकें। अब अगर हम बात करते हैं इसी सस्टेनेबल एग्री फूड सिस्टम्स की या फिर इस सस्टेनेबल एग्रीकल्चर से जुड़े हुए कुछ और टॉपिक्स के बारे में अगर हम बात करें तो देखिए, जैसा यहाँ पे लिखा है <clears throat> इंडियाज़ इनिशिएटिव्स, यानी कि इंडिया ने इसके साथ साथ एक national mission for sustainable food systems भी चला रखा है। अब देखिए, ये जो नेशनल मिशन है सस्टेनेबल फूड सिस्टम्स का, ये क्या है? तो एक national action plan on climate change आया था 2008 में, तो उसमें 8 मिशंस थे, जिनको भी मैं आगे वीडियो में एक और टॉपिक आएगा वहाँ पे मैं डिस्कस करूँगा उन 8 मिशंस के बारे में। तो उन 8 मिशंस में हमारा एक mission national mission for sustainable food systems भी है। अब देखिए, जो national mission for sustainable food systems है, तो इसमें जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो ये कि जो हमारा एग्रीकल्चर है, तो जैसे हमें उसमें क्या होता है, बहुत सारे केमिकल्स हैं, पेस्टिसाइड्स हैं और कुछ ऐसी प्रैक्टिसेस हैं एग्रीकल्चर में जो की जाती हैं जिसका हमारी एग्रीकल्चर पे एडवर्स इम्पैक्ट पड़ता है। तो यहाँ पर जो हमारे एग्री फूड सिस्टम्स हैं उसको सस्टेनेबल बनाने के लिए कुछ सस्टेनेबल फार्मिंग प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट किया जाना, जैसे bio fertilisers, bio pesticides, organic manures का यूज़ किया जाना। तो अब मैं ये जान सकता हूँ और मैं ये समझ सकता हूँ कि अब आप समझ रहे होंगे कि जो हमारे सस्टेनेबल फूड सिस्टम्स हैं वो क्या हैं और उसका ऑब्जेक्टिव क्या था। तो देखिए इसी सस्टेनेबल फूड सिस्टम्स को के रिलेशन में अगर हम बात करें तो इंडिया का एक और बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है या फिर ये कहा जाए एक और स्कीम है जो कि नाम आता है परंपरागत कृषि विकास योजना। तो देखिए उसमें भी ऑर्गेनिक फार्मिंग को ही बढ़ावा दिया जाना है और ये किसके अंडर में दिया जा रहा है? National mission for sustainable food systems. और इसके ये जो मिशन है ये हमारा किसके अंडर में? ये हमारा national action plan for climate change है 2008 का। ये उसके अंदर जो हमारे एट मिशंस हैं ये उसमें से एक मिशन भी है। और ये जो नेशनल मिशन है सस्टेनेबल फूड सिस्टम्स का, ये हमारा जो विद इफेक्ट में आया या फिर ये कहा जाए कि जो ये लागू हुआ है, ये लागू हुआ है 2014 और 15 से। अब अगर हम और बात करें सस्टेनेबल फूड सिस्टम्स के मिशन के अंडर में कुछ और ऐसे इनिशिएटिव्स जो कि इंडियन गवर्नमेंट ने लिए हों और जिससे कि मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि जो हमारा सस्टेनेबल फूड सिस्टम्स हैं उनको अचीव किया जा सके, तो उसमें एक नाम आता है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। तो देखिए उस स्कीम का भी यही ऑब्जेक्टिव है कि जो हमारा इरिगेशन में वेस्टेज ऑफ वाटर है उसको क्या किया जा सके, कम किया जा सके। एज वेल जो लैंड रीजन्स ऐसे हैं या एग्रीकल्चरल रीजन्स ऐसे हैं जहां पर जो हमारी वाटर की अवेलेबिलिटी है वो कम है, वहां तक भी अवेलेबिलिटी को पहुंचाना या फिर अवेलेबल और अवेलेबिलिटी ऑफ द वाटर कराना। अब अगर देखें तो सस्टेनेबल फूड सिस्टम्स इंडिया में अगर मैं बात करूं तो देखिए जैसे स्कैरसिटी ऑफ लैंड, जैसे कि भारत में क्या है, भूमि की कमी है, क्योंकि अब आप देखिए जनसंख्या दिन पे दिन बढ़ती जा रही है और उसका एक रिजल्ट ये देखने को मिल रहा है जो एग्रीकल्चरल लैंड है उसके ऊपर प्रेशर बढ़ता जा रहा है। तो हमें धीरे धीरे क्या करना है, अपने एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन को बढ़ाते जाना है, जिससे कि जो हमारा फूड क्रॉप्स हैं उनका इतना अबंडेंस में प्रोडक्शन हो सके जिससे कि हमारी पूरी की पूरी पॉपुलेशन उसके ऊपर निर्भर रह सके। फिर और देखिए सस्टेनेबल जो हमारे सिस्टम्स हैं एग्रीकल्चर के अंदर, तो उसका एक और भी ऑब्जेक्टिव यूँ है क्योंकि जो हमारा एग्रीकल्चरल क्रॉप्स की प्रोडक्टिविटी है वो काफ़ी कम है, तो इसकी प्रोडक्टिविटी को और इंक्रीज़ किया जा सकता है और वो किस मेथड्स में किया जा सकता है, सस्टेनेबल फूड सिस्टम्स के अंतर्गत किया जा सकता है। फिर ग्रीन हाउस गैस एमिशंस हैं जो एग्रीकल्चर से बहुत अधिक मात्रा में हो रहे हैं, तो उसको कम करने की बात हो रही है। और साथ ही साथ अगर देखें तो स्टबल बर्निंग, तो जैसे देखिए आप पराली जलाना एक इंडिया में कितना बड़ा चैलेंज है, तो अगर उस स्टबल को हम चेंज कर दें एक ऑर्गेनिक उस मैटर में, या फिर हम बायोफ्यूल्स में उसको चेंज कर दें या बायोमास में हम उसको कन्वर्ट करने के बाद किसी और पर्पज़ में यूज़ कर सकें, तो अब आप देखिए उसका भी एक बेनिफिट हमें मिल सकता है। तो जो हमारे सस्टेनेबल फूड सिस्टम्स हैं उसमें कुछ ऐसी ही प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट किया जाना है जिससे हमारे एग्रीकल्चर फूड सिस्टम्स जो हैं वो काफ़ी सस्टेनेबल बन सकें और प्रोडक्टिव बन सकें। तो ये हमारा first national dialogue on agri food system से रिलेटेड टॉपिक था। जो हमारा ये पहला डायलॉग हुआ है ये न्यू दिल्ली में हुआ है, तो इसकी आप प्लेस ज़रूर याद रखिएगा। और ये किसके अंडर में हुआ है? ये national mission for sustainable food systems जो मिशन है, जिसमें हम किसकी बात करते हैं, सस्टेनेबल फूड सिस्टम्स को डेवलप करने के लिए, ठीक है। और ये मिशन किसके अंदर आता है? एन ए पी सी सी में। और एन ए पी सी सी में कितने मिशंस हैं? एट मिशंस हैं। तो उनको भी अभी हम फर्दर डिस्क्राइब करेंगे, तो एक एक सारे मिशंस के बारे में हम उसको बताएंगे। एक टॉपिक है हमारा इसी अप्रैल मंथ से जुड़ा हुआ, तो हम उसमें बात करेंगे इससे रिलेटेड। एक हमारी न्यूज़ थी गो लिटर पार्टनरशिप्स प्रोजेक्ट से रिलेटेड। अब देखिए, सबसे पहले हमारे इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम के लिए कि गो लिटर पार्टनरशिप प्रोजेक्ट ये है किससे रिलेटेड। तो देखिए, जो हमारा ग्लो लिटर है, तो यहाँ पर सॉरी ये जो थोड़ा सा इसका टाइपिंग मिस्टेक हुआ है तो इसको आप याद रखिएगा, ये ग्लो लिटर है। तो जो ग्लो लिटर पार्टनरशिप प्रोजेक्ट है इसको स्टार्ट किया है I M O and F A O. तो ये दो ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो मिलकर हमारे क्या चला रहे हैं, ग्लो लिटर पार्टनरशिप्स प्रोजेक्ट। अब देखिए, ये हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से एक पहला क्वेश्चन था जो ये बन सकता था। दूसरा क्वेश्चन अगर हम बात करें तो ग्लो लिटर पार्टनरशिप प्रोजेक्ट जो है ये हमारा रिलेटेड है, ये जी एल ओ है यहाँ पर, ठीक है। और जो हमारा ग्लो लिटर पार्टनरशिप प्रोजेक्ट्स है ये मेनली रिलेटेड है हमारे मैरीन लिटर से। हमारा किससे रिलेटेड है? मैरीन लिटर से। तो यहाँ पर हमें ये भी बात याद रखने की है। और अगर हम थर्ड बात करें या फिर हम थर्ड क्वेश्चंस के पर्सपेक्टिव को देखें तो हमें एक ये पता होना चाहिए कि जो एफ ए ओ है इसका हेडक्वार्टर कहाँ है। तो हेडक्वार्टर जो है एफ ए ओ का ये रोम इटली में। और अगर हम बात करें अपने एक और ऑर्गेनाइजेशन की जो कि I am ओ है, तो I am ओ क्या है? एक हमारी स्पेशलाइज्ड एजेंसी है और किसकी है? यूनाइटेड नेशंस की। और ये काहे में वर्क कर, मतलब इसका जो पूरा नाम है इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन। तो देखिए, हमें इसके बारे में पूरा का पूरा पता रहना चाहिए। और अगर हम इसको और डिटेल में देखें तो इसकी कुछ फंडिंग इस प्रोजेक्ट की वो हमारी नॉर्वेजियन गवर्नमेंट भी कर रही है। और अगर हम I am ओ के हेडक्वार्टर की बात करें तो I am ओ का हेडक्वार्टर हमें मिलेगा लंदन यूके में। तो देखिए, यहाँ पर हमारे इस टॉपिक से जुड़े मेनली तीन ही क्वेश्चंस थे जो बनते हुए हमें दिख रहे थे और जो कि मोस्ट पर्सपेक्टिव में यही कुछ क्वेश्चंस थे जो हमें देखे जा सकते हैं अपने इस टॉपिक से रिलेटेड। तो बस हमें अपनी करंट अफेयर्स को ऐसे ही देखते चलना है और हमें बस वो पर्सपेक्टिव देखे देखते हुए चलना है कि कौन-कौन से ऐसे सूटेबल क्वेश्चंस हैं जो कि हमारे इस टॉपिक से बन सकते हैं। अब जैसे कि मैरीन लेटर है तो देखिए अगर कोई रिपोर्ट आती है तो उसमें कहा जाता है कि 80% उसके अंदर जो है मैरीन डेब्राइस जो कि पर ईयर जनरेट हो रहा है। मतलब 80% जो हमारा जनरेट हो रहा है वो हमारा सिर्फ सरफेस के ऊपर ही जमा होता चला जा रहा है। और अगर पूरे वर्ष की बात करते हैं तो 8 मिलियन टन्स ऑफ प्लास्टिक हर साल हमारे महासागरों में एडअप हो रहा है। तो देखिए अगर इतने नंबर्स के ऊपर जाएं तो हमारे इस पीटी एग्ज़ाम के लिए हमें इतनी इंपॉर्टेंस नहीं दिखती। लेकिन हाँ, स्टेटमेंट वाइज अगर क्वेश्चंस हैं तो हमें मेनली ऑर्गेनाइजेशंस को ध्यान रखना चाहिए, हमें उनकी रिपोर्ट्स का नाम ध्यान रखना चाहिए, प्रोजेक्ट्स कौन चला रहा है वो हमें ध्यान रखना चाहिए। तो ये हमारा टॉपिक था ग्लो लिटर पार्टनरशिप्स प्रोजेक्ट्स। तो यहाँ पर आप उसको थोड़ा करेक्शन कर लीजिएगा, दैट इज ग्लो लिटर। फिर एक चलते हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के side, Nagoya protocol on access and benefit sharing. तो एक ये रिपोर्ट है, ये कुछ हमारी इशू हुई है April 2021 में। तो देखिए जो हमारा नगोया प्रोटोकॉल है, तो देखिए जो नगोया प्रोटोकॉल है ये लगातार न्यूज़ में बना हुआ है। तो हमें ऐसा लगता है कि मोस्टली हमें नगोया प्रोटोकॉल से रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिलेगा अपने इस 2021 एग्ज़ाम में। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, अब देखिए जब हम नगोया प्रोटोकॉल की बात करें तो देखिए ब्राज़ील 130th कंट्री है जिसने रिसेंटली रेटिफाई किया है नगोया प्रोटोकॉल को। अब देखिए ये तो न्यूज़ में इसलिए बना था क्योंकि ब्राज़ील ने रेटिफाई किया है एक 130th कंट्री के तौर पर। दूसरी बात करें अगर नगोया प्रोटोकॉल को, तो देखिए नगोया जो है ये हमारा जापान में है और यहाँ पर एक कॉन्फ्रेंस हुई थी सीबीडी की, यानी कि conference on biological convention on biological diversity, जो हुई थी 2010 में। और ये जो नगोया प्रोटोकॉल है ये 2014 से लागू हुआ है। तो ये हमें बात पता चल गई, ये तो कुछ इसकी बेसिक है। अब देखिए जो हमारा नगोया प्रोटोकॉल है ये हमारा यूएनसीबीडी, जो हमारा 1992 में एक अर्थ समिट हुआ था, तो वहाँ पे जो बायोलॉजिकल कन्वेंशन हुई थी उसका जो इम्प्लीमेंटेशन हुआ वो 1993 से हुआ। तो देखिए वहाँ पर जब धीरे धीरे रेटिफिकेशन हुआ, फिर रेटिफिकेशन के बाद कुछ और टारगेट्स थे, फिर उन टारगेट्स को अचीव किया गया सीबीडी में। ऐसे करते करते 2010 में जब यूएनसीबीडी हुई है तो वहाँ से हमारा किसको अडॉप्ट किया गया है, नगोया प्रोटोकॉल को, जो 2010 में कॉन्फ्रेंस हुई थी हमारी यूएनसीबीडी की, कहाँ पर, नगोया में। और लागू कब से हुई है वो 2014 से। प्रेजेंट टाइम में यूएनसीबीडी की 196 कंट्रीज हैं जिन्होंने इस प्रोटोकॉल को, को अपना साइन कर रखा है, या फिर ये कहा जा सकता है कि वो इसके मेंबर्स हैं। अब देखिए यहाँ पर नगोया प्रोटोकॉल को मानने वाली कंट्रीज कितनी हैं, सबसे लेटेस्ट 130, लेकिन यूएनसीबीडी को मानने वाली कंट्रीज कितनी हैं, 96। तो यहाँ पे देखिए डिफरेंस है, नगोया प्रोटोकॉल एक पार्ट है यूएनसीबीडी का और यूएनसीबीडी एक हमारी अम्ब्रेला स्कीम कह सकते, अम्ब्रेला एक कॉन्फ्रेंस है या फिर एक अम्ब्रेला कन्वेंशन है जिसके अंदर काहे पे फोकस किया गया है, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को कन्वे के कंजर्वेशन को। फिर अगर हम देखें तो एक हमारा प्रोटेक्टेड प्लानेट रिपोर्ट 2020 और ये हमारी रिपोर्ट आई थी जून 2020 में। और देखिए इस रिपोर्ट का भी जो मेन फोकस था और जो ऑब्जेक्टिव था वो यही था कि जो हमारा नगोया प्रोटोकॉल है ये 2010 में अडॉप्ट तो किया गया और इसका जो टाइमलाइन था वो कितना था, 2020। यहाँ तक कुछ टारगेट्स थे जो डिसाइड किए गए थे और जिन टारगेट्स को नाम दिया जाता है आईची टारगेट्स। और देखिए इस 2010 से 2020 तक किसका टाइम पीरियड है, प्रोटोकॉल का। प्रेजेंट टाइम कौन सा ईयर चल रहा है, 2021। तो इस नगोया प्रोटोकॉल के बाद अगर हम देखें तो जैसे जून 2020 में भी एक सीबीडी की कन्वेंशन हुई थी, वो हुई थी कनमिंग चाइना में। और जो कि अब बात चल रही है या फिर लगातार जो डिस्कशंस चल रहे हैं वो अब नगोया प्रोटोकॉल को रिप्लेस करने के साथ साथ किसी एक नए प्रोटोकॉल को अडॉप्ट करने की बात चल रही है। काहे के लिए, यूएनसीबीडी यानी कि United Nations Convention on Biological Diversity के लिए। तो जैसे कि आईची टारगेट्स वगैरह थे, तो अब एक नए प्रोटोकॉल को लाया जाना है, एक नए प्रोटोकॉल को अडॉप्ट किया जाना है। तो कुछ इससे रिलेटेड डेवलपमेंट्स हैं जो हमें यूएनसीबीडी के थ्रू बहुत जल्द देखने को मिलेंगे। तो नगोया प्रोटोकॉल इसलिए भी बार-बार न्यूज़ में बना है। तो जो हमारी ये प्रोटेक्टेड प्लानेट रिपोर्ट है, इसके ऊपर मैं जून मंथ का जो मेरा वीडियो था environment का, उसमें मैं पूरा डिस्कस कर चुका हूं। तो आप अगर चाहें, जिस, जिस किसी भी एस्पायरेंट ने इस जून 2020 के environment को ना देखा हो तो वो वहां पर देख सकता है और इस प्रोटेक्टेड प्लानेट रिपोर्ट को अच्छे से समझ सकता है। बस यहाँ पर एक बात मैं आपको ये बता दूंगा कि ये रिपोर्ट जो हमारी इशू की गई है वो IUCN, national geographic society और यूनेप्स के वर्ल्ड्स कंजर्वेशन मॉनिटरिंग सेंटर के द्वारा की गई है। अब बात करें तो देखिए एक national climate vulnerability assessment report. तो देखिए रिपोर्ट्स की जब कभी भी बात आती है तो मैं आपको हमेशा एक बात ये ज़रूर बताना चाहता हूँ कि जो कोई भी रिपोर्ट्स हैं उनको आप बहुत डिटेल में ना भी पढ़ें, पर उनको आप ये बात ज़रूर ध्यान रखते हुए पढ़ें उसको कि जो हमारी रिपोर्ट्स हैं उनको इशू कौन कर रहा है। तो मैक्सिमम टाइम यूपीएससी आपसे बहुत अधिक डिटेल नहीं पूछता है, वो बस इतना ही पूछता है कि आप इस या स्टूडेंट कितना अवेयर है अपने करंट से।
तो जो करंट अफेयर्स के टॉपिक्स हैं, अगर उसमें आपको कोई रिपोर्ट्स मिलती हैं तो आप उसको बहुत अच्छे से ध्यान करिए और सबसे ज़्यादा जो आपको फोकस करना है वो environment की रिपोर्ट्स को। तो देखिए एक रिपोर्ट आई है national climate vulnerability assessment report. तो देखिए ये जो रिपोर्ट है इसको इशू किया है department of science and technology ने। और देखिए इस department of science and technology ने जो मेनली दो मिशंस हैं, अब देखिए एन एम एस एच ई, ठीक है, और एक हमारा जो मिशन है तो उसमें हमारी बात की गई है N M S K C C. तो जो हमारा N M S H E है तो इसको मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, ये लिखा है national mission for sustaining the Himalayan ecosystem, और साथ ही साथ इधर लिखा है national mission on strategic knowledge for climate change. अब देखिए national climate vulnerability assessment report, अब आप इसको अच्छे से समझ सकते हैं कि जो हमारे क्लाइमेट से वल्नरेबिलिटी का जो हमारा प्रोन एरियाज हैं, रिस्क हैं, उसकी असेसमेंट रिपोर्ट है जो दी है। अब देखिए जैसे कि ये एक मिशन चल रहा है national mission on strategic knowledge for climate change, यानी कि इस मिशन के अंतर्गत जो हमारी नॉलेज है उसको ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना, और किसके पर्सपेक्टिव में, क्लाइमेट चेंज के पर्सपेक्टिव में। और national mission for sustaining the Himalayan ecosystem, अब जैसे देखिए क्लाइमेट चेंज का एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट है और निगेटिव इम्पैक्ट्स हैं जो हमें हमारे हिमालयन इकोसिस्टम्स पे देखने को मिल रहे हैं। तो ये मिशन चलाया जा रहा है, यानी कि N M S K C C चलाया जा रहा है। तो उसका और एन एम एस एच ई का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो यही है कि हमारे जो ये क्लाइमेट चेंज से एडवर्स इम्पैक्ट्स पड़ रहे हैं उनको रिड्यूस किया जा सके, हर उस टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट किया जा सके, हर उस नॉलेज को गेन किया जाए जिससे कि हमारे क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड जो भी एडवर्स इम्पैक्ट्स हैं उनको कम किया जा सके। तो मैंने आपको देखिए जो पहला टॉपिक था वहाँ पर भी मैंने आपसे ये बात कही थी कि national action plan on climate change, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ जो हमारा ये टॉपिक है national mission for sustainable food systems, यानी कि एग्री फूड सिस्टम्स का जो डायलॉग हुआ है न्यू दिल्ली में वो किसके रिलेटिव था, national mission for sustainable agriculture food systems. तो देखिए अब अगर हम बात करें तो जो हमारा नेशनल एक्शन प्लान है ऑन क्लाइमेट चेंज, तो देखिए national action plan on climate change, तो यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि जो हमारा national action plan on climate change है कि 2008 का है और नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम जो है वो हमारा डिफर है। उसके बारे में भी मैं बात करूंगा कि वो हमारा पूरा क्या प्लान है और क्या पूरा प्रोजेक्ट है। तो इस नेशनल एक्शन प्लान में जो हमारे मिशंस हैं वो टोटल कितने हैं, 8 हैं। अब इन 8 में कौन-कौन है, जैसे कि यह हो गया हमारा national mission on strategic knowledge for climate change, फिर एक हमारे पास national mission for sustaining the Himalayan ecosystem, फिर एक है हमारे पास national mission for a green India, National water mission, national mission on sustainable habitat, national mission on enhanced energy efficiency, national solar mission और national mission on sustainable agriculture. देखिए ये हमारा सबसे पहला टॉपिक था, फिर एक मिशन हमने ये देखा, दो हमने ये देखे, तो देखिए तीन तो हमने आज ही इस टॉपिक में देख लिए। ऐसे ही हम इन पांच को भी जब हमें कोई टॉपिक मिलेगा तो डेफिनेटली हम इन सब पे भी बात करेंगे। बस यहाँ पर आप ज़रूर याद रखिएगा, NAPCC टोटल 8 मिशंस कब से शुरू हुआ? 2008 से। अब अलग-अलग मिशंस अलग-अलग ईयर से स्टार्ट हुए हैं। तो जो हमारा national mission on sustainable agriculture है ये ऑपरेशनलाइज्ड हुआ है 2014 और 15 से। अब यहाँ बात करें तो देखिए एक न्यू एमिशन नॉर्म्स आए हैं कोल फायर्ड पावर प्लांट्स के लिए। तो पहले कुछ ये था कि इनको जो हमारे कोल फायर्ड पावर प्लांट्स हैं इनको इंस्टॉल करना था फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन यूनिट्स को, और इनका जो पहले टाइमलाइन था ये 2021 था, लेकिन अब इसको फिर इंक्रीज कर दिया गया है और बढ़ा दिया गया है 2022 तक। तो ये बात आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं हमारे फ्लू गैस डीसल्फिकेशन टेक्नोलॉजी की। तो देखिए ये मेनली एक स्क्रबर बेस्ड टेक्नोलॉजी है, और scrubber base in the sense wet scrubber और ड्राई स्क्रबर। और यहाँ पर ये जो सेंस करता है, यहाँ पर जो बात करता है वो हमारे जो सल्फर डाइऑक्साइड है एटमॉस्फेयर में या फिर हमारे कोल फायर्ड पावर प्लांट्स में जो हम कोल को बर्न करते हैं उससे जो हमारा सल्फर निकलता है, ये उस सल्फर को क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है। और एब्जॉर्ब करने के बाद उसको जिसे कहा जाए कि एक क्लीन एटमॉस्फेयर या फिर एटमॉस्फेयर को क्लीन करने में मदद करता है। तो इसका जो सबसे मेन इस फ्लू गैस डीसल्फिकेशन टेक्नोलॉजी का जो यूज़ है वो यही कि जो सल्फर डाइऑक्साइड है उसको ये एब्जॉर्ब कर लेगा। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा फ्लू गैस डीसल्फिकेशन टेक्नोलॉजी है ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है कि जो फर्नेसेस में जब हम बर्न करते हैं कोल को तो जो हमारा सल्फर डाइऑक्साइड जो वहाँ से ओरिजिनेट होता है ये उसको क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है और एटमॉस्फेयर में जाने से तो ये डी फ्लू गैस डीसल्फिकेशन टेक्नोलॉजी एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि एक environment फ्रेंडली टेक्नोलॉजी है। अब बात करते हैं इंडियन राइनो विजन 2020 की। तो देखिए जो इंडियन राइनो विजन है हमारा 2020 का, ये एक तरह से ये कहा जाए कि इसका कंप्लीशन हुआ है। और जैसे कि ये कहा जा सकता है कंप्लीशन वो इस सेंस में कि जो हमारा इंडियन राइनो विजन है इसको डिज़ाइन किया गया था राइनो टास्क फोर्स के द्वारा 2005 में।
और इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो ये कि जो हमारा सेवन प्रोटेक्टेड एरियाज हैं असम में, यानी कि उस टाइम का असम और प्रेजेंट टाइम में अगर हम देखें तो असोम, जो सेवन प्रोटेक्टेड एरियाज हैं उसमें नाम आता है काजीरंगा, पोबिटोरा, ओरांग, मानस, लाओखोवा और साथ ही साथ बुराचापोरी और डिब्रू साइखोवा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो इन सेवन प्रोटेक्टेड एरियाज में बाय द 2020 जो हमारी राइनो की पॉपुलेशन थी उसको कितना अचीव करना था, यानी कि इसके अंदर ट्रांसलोकेशन होना था इनका, और 3000 राइनोसेरसेस को इन सेवन नेशनल सॉरी इन प्रोटेक्टेड एरियाज में लाके उनको ट्रांसलोकेट करना था, या फिर जो वहीं पे थे उनको जो उनकी संख्या बढ़ जाए वो उनकी संख्या बढ़े, एज वेल जो अलग अलग रीजन्स थे जहाँ पर इनको कुछ संकट था तो दूरस्थ क्षेत्रों से लाके इन सेवन प्रोटेक्टेड एरियाज में ट्रांसलोकेट करना। तो ये हमारा इंडियन राइनो विजन था 2020। यह बात आप ज़रूर याद रखिएगा, इसको डिज़ाइन किया गया था राइनो टास्क फोर्स 2005 और इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो 3000 राइनोसेरसेस को सेवन प्रोटेक्टेड एरियाज में, मतलब इतनी पॉपुलेशन तो कम से कम अचीव करनी ही थी 2020 तक। तो सेवन प्रोटेक्टेड एरियाज के बारे में मैंने आपको बताया ही जो भी नाम थे। और ये जो हमारा इंडियन राइनो विजन है 2020 का, ये एक जॉइंट प्रोग्राम है Assam forest department, WWF India का, बोडोलैंड टेरेस्ट्रियल काउंसिल का, इंटरनेशनल राइनो फाउंडेशन का, as well US fish and wildlife service का। और साथ ही साथ अगर हम देखें तो एक हमारा ये मतलब एक मैं एडिशनल आपको इन्फॉर्मेशन दे दे रहा हूँ कि जो हमारा नेशनल राइनो कंजर्वेशन स्ट्रेटजी चल रही है जो कि ministry of environment forest and climate change ने जारी की है, ये 2019, तो इससे रिलेटेड कोई न्यूज़ आएगी तो मैं आपको पूरा ब्रीफ करूंगा इसमें, लेकिन अभी बस आप याद रखिए इंडियन राइनो विजन के बारे में। ये किसने डिज़ाइन किया था? राइनो टास्क फोर्स ने। क्या था इसके अंदर? 3000 राइनोसेरसेस को सेवन प्रोटेक्टेड एरियाज में असोम के या तो ट्रांसलोकेट करना या फिर उन्हीं की स्वयं की जनसंख्या बढ़ जाने से, बस उनका टारगेट था कि 3000 तक हमें राइनोसेरस करने हैं इस लोकेशन में। ठीक है, तो यहाँ पर हमने देखा कि ये जो हमारा राइनो विजन है किस किस के द्वारा चलाया गया, तो यानी कि जॉइंट प्रोग्राम है। अब देखिए क्लाउड बर्स्ट है जो लगातार न्यूज़ में सुनने को रहता है। तो देखिए क्लाउड बर्स्ट के बारे में सिर्फ मैं यहाँ पे एक छोटी सी चीज़ एक्सप्लेन आपको ये करूँगा कि क्लाउड बर्स्ट ये होता है कि जैसे कोई एक क्लाउड है तो उसके अंदर कुछ वाटर है, मॉइस्चर कंटेंट है, वो स्टोर रहता है और फिर वो स्लोली स्लोली जैसे जैसे उसके अंदर लेटेंट हीट कम होती चली जाती है तो वहाँ से हमारा रेनफॉल स्टार्ट होता चला जाता है। या फिर ये कहा जाता है कि जो वाटर ड्रॉपलेट्स हैं जब उनका वेट बढ़ने लगता है तो रेनफॉल स्टार्ट हो जाती है। तो जब मॉइस्चर यानी कि ह्यूमिडिटी बढ़ती चली जाती है तो उनका वाटर ड्रॉपलेट्स का वेट बढ़ता चला जाता है और फिर रेनफॉल स्टार्ट हो जाता है। तो जो हमारे क्लाउड बर्स्ट है ये एक ऐसा इवेंट कहा जाए या फिर एक ऐसी क्रिया कहा जाए जिसमें कोई भी जो वाटर स्टोर होता है क्लाउड्स में, ये सडनली रेनफॉल के रूप में यानी कि सारा का सारा जल एक ही बार में एक क्षेत्र में गिर जाता है। तो एकदम सडनली अगर आप सोचिए कोई रेनफॉल एट आवर्स तक होनी थी और वो सिर्फ एट मिनट में हो गई, तो देखिए कितना ह्यूज अमाउंट में जो वाटर है वो ऊपर से गिरेगा उस क्षेत्र में। तो तबाही तो डेफिनेटली एक डिज़ास्टर तो हमें डेफिनेटली देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो यही चीज़ क्लाउड बर्स्ट होती है। और क्लाउड बर्स्ट के लिए सबसे ज़्यादा जो प्रोन रीजन देखा जा रहा है वो देखा जा रहा है उत्तराखंड और चमोली, रुद्रप्रयाग और टेहरी, ये एक सबसे ज़्यादा रिस्क प्रोन रीजन है क्लाउड बर्स्ट के पर्सपेक्टिव से। तो यहाँ पर तो हम बस क्लाउड बर्स्ट से रिलेटेड इतना ही डिस्कस करेंगे। अब देखते हैं, एक बात करते हैं एनजीटी की। तो देखिए एनजीटी है, लगातार न्यूज़ में बना रहता है। तो यहाँ पर मैं एक छोटा सा ऑर्गेनाइजेशन के रूप में मैं आपको इसके बारे में कुछ बातें हैं जो मैं बताता हूँ, जो आप इसको हमेशा याद रखिएगा। देखिए एनजीटी जो है इसका एक एक्ट है कि 2010 में बना है। पहली चीज़, ये एक स्पेशलाइज्ड बॉडी है और मेनली ये डील करती है इन्वायरमेंटल मैटर्स के लिए। जैसे कि अगर हम किसी सिविल कोर्ट में जाएं या फिर हम किसी कमर्शियल कोर्ट्स में जाएं या कंपनी लॉ अपीलेट ट्रिब्यूनल्स में जाएं, कहीं जाएं, तो वहाँ पर जाने के बाद अगर हम environment से रिलेटेड कोई भी हम अपनी कंप्लेंट को देते हैं तो देखिए वहाँ पे टाइम लग सकता है। तो एनजीटी जो है एक स्पेशलाइज्ड बॉडी है और उसको सिर्फ environment से रिलेटेड मैटर्स को ही टैकल करने के लिए बनाया गया है। तो ये हमारा अंडर द एक्ट मैंने आपको बताया 2000 एक्ट से रिलेटेड है। इसकी जो सिटिंग्स हैं यानी कि बेंचेस हैं तो वो हमें कहाँ कहाँ देखने को मिलती हैं, न्यू दिल्ली, भोपाल, पुणे, कोलकाता, चेन्नई। तो ये कोलकाता इट इज़ लिखा है, तो ये थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, सॉरी फॉर दैट। तो न्यू दिल्ली, भोपाल, पुणे, कोलकाता एंड चेन्नई। और इंडिया एक थर्ड कंट्री है वर्ल्ड की जिसके पास एक environment से रिलेटेड स्पेशलाइज्ड बॉडी है आफ्टर ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड। और देखिए यहाँ पर एक बात आप और याद रखिएगा कि जो भी इसके मेंबर्स होते हैं तो वो जो मेंबर्स अब जैसे कि एनजीटी की अगर हम बात करें इसके कंपोजिशन की, तो देखिए एक चेयरपर्सन होगा, कुछ इसमें जुडिशियल मेंबर्स होंगे और एज वेल कुछ एक्सपर्ट मेंबर्स होंगे। तो यहाँ पर बस आप एक बात ध्यान रखिएगा, इसके बारे में ये कहा जाता है कि minimum 10 and a maximum of 20 full time judicial as well as expert members. तो यहाँ पर ये बात डिफाइन नहीं की गई है कि कितने जुडिशियल और कितने एक्सपर्ट, बस यहाँ पे 10 टू 20 तक का मार्जिन दिया गया है और जिसमें कि जुडिशियल भी होंगे और साथ ही साथ एक्सपर्ट भी होंगे और कोई भी इसका मेंबर री अपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल नहीं है, ये बात आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। अब जो मेनली जो हमारा एनजीटी जो डील करता है वो हमारा जैसे वाटर एक्ट है, वाटर सेस एक्ट है, फॉरेस्ट एक्ट है, बायो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट है 2002 का इंडिया में, Environment प्रोटेक्शन एक्ट है, पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड्स है, तो इससे रिलेटेड वो अपने जजमेंट दिया करता है। तो ये जो एनजीटी है, तो ये मैं आपको इसलिए ये बात बता रहा हूँ कि जैसे ऑर्गेनाइजेशंस हैं तो उनके बारे में आप हमेशा देखते होंगे कि यूपीएससी में एग्ज़ाम्स में क्वेश्चंस आते हैं। तो देखिए एक एक अगर जैसे हमने देखा न्यूज़ में बना था, क्योंकि अभी रिसेंटली ये हुआ है कि जो एनजीटी है इसने एक 8 मेंबर नेशनल टास्क फोर्स बनाई है एयर पॉल्यूशन को जो हमारी कंट्री में बढ़ रहा है उसे कैसे कम किया जाए और किस तरह से जो हम कम करने के लिए कुछ मेथड्स को अडॉप्ट करेंगे तो उसको कैसे हम मॉनिटर करें कि एग्जैक्टली उन मैट उन मेथड्स को जो अडॉप्ट किया गया है वो सही से अडॉप्ट किए भी जा रहे हैं या नहीं। तो फुल एंड फाइनल इम्प्लीमेंटेशन की बात कर रहा है यहाँ पे। तो इसलिए एनजीटी अप्रैल मंथ में कुछ चर्चा में बना हुआ था, तभी मैंने आपको यहाँ पे एनजीटी से रिलेटेड कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन दी जो आपके एग्जाम्स के रिलेशन में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब ऐसे ही एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो देखिए World Wildlife Fund for Nature, तो देखिए ये हमारा एस्टैब्लिश हुआ है 1961 में और इसका हेडक्वार्टर है ग्लैंड स्विट्जरलैंड में। तो इसके कुछ इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स हैं जिनको मैं आपको रिपीट करा दे रहा हूं या मैं आपको बता रहा हूं, तो आप इसको ज़रूर याद रखिएगा। एक इनका बहुत इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है ट्रैफिक, ठीक है, और ये जो है इलीगल ट्रेड से रिलेटेड है। फिर एक इनकी रिपोर्ट आती है लिविंग प्लानेट रिपोर्ट, और एक इनका अर्थ आवर, एक इनका बहुत इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है। और जैसे कि यहाँ पे लिखा है टी बाई टू गोल, तो देखिए टी बाई टू गोल, इसको आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। ये टी बाई टू का मतलब है टी रिलेटेड टू टाइगर, यानी कि टाइगर की पॉपुलेशन को कितना करना, डबल करना वर्ल्ड को। तो एक इनका बहुत इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है जो ये टी बाई टू चल रहा है। फिर ऐसे ही एक new fly ash utilisation rules हैं जो 2021 में इशू किए गए हैं Ministry of Environment Forest and Climate Change. तो यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन अगर बन सकता है तो वो ये कि new fly ash utilisation rules किसके द्वारा इशू किए गए हैं या फिर पब्लिश किए गए हैं। तो आप उसको याद रखिएगा, ministry of environment forest and climate change. मतलब इस यूटिलाइजेशन रूल्स के बारे में सिर्फ <clears throat> मैं एक आपको छोटी सी और मतलब एक सबसे मेन जो पॉइंट है इसका वो आप याद रखिएगा। जैसे इंडिया के अंदर प्रेजेंट टाइम में 60 टू 65% ही फ्लाई ऐश जो हमारे थर्मल पावर प्लांट्स में जो हमारा एक रेसिड्यू है उसका यूटिलाइजेशन हो पाता है। यहाँ पे टारगेट किया जा रहा है कि 100% फ्लाई ऐश को यूटिलाइजेशन किया जाए। तो बस ये जो रूल्स हैं हमारे इसी कंटेक्स्ट में हैं। यहाँ पे मैं आपको एक बात और आपको बताना चाहता हूँ, इसको ध्यान रखिएगा। जैसे टी बाई टू इनिशिएटिव है तो बिल्कुल ऐसे ही आप जो ये अर्थ आवर है इसको आप इसलिए याद रखिएगा कि जो हमारा अर्थ आवर है ये हमारा six sorry eight thirty two eight sorry eight thirty two nine thirty तक जो हमारा एक तरह से ये कहा जाए कि ये एक आवर है, इसका यूटिलाइजेशन इस रूप में किया जाता है कि लाइट्स वगैरह ऑफ कर दी जाती हैं। और इसका जो सबसे मेन मोटिव है वो यही कि जो हमारा अर्थ को नीड है उस ऑब्जेक्टिव को अचीव किया जा सके, यानी कि जो हमारी अर्थ है उसको बिल्कुल उसी फेस में पहुंचा देना जैसे कि वो एक फेस में कभी हुआ करती थी। तो इस इंटेंशन से अर्थ आवर जो है उसको मनाया जाता है। तो यहाँ पर आप इस बात को ज़रूर ध्यान रखिएगा। और ये जो होता है ना, मतलब जो अर्थ आवर, ये हर मार्च मंथ के लास्ट सैटरडे को मनाया जाता है। ये बात आप बस ध्यान रखिएगा, last Saturday of month March 8:30 to 9:30। और क्या ऑब्जेक्टिव है, जैसे कि लाइट्स वगैरह ऑफ कर दी गई, यानी कि टोटली Environment के लिए सिर्फ सोचा जाता है और Environment को प्रिजर्व करने के लिए, और ये पूरे वर्ल्ड में इसको ऐसा किया जाता है। तो ये हमारा आज का वीडियो था जिसमें हमने Environment से रिलेटेड जो हमारे अप्रैल मंथ के टॉपिक्स थे मोस्टली उनको कवर किया। और मैं ये आशा करता हूँ और मैं ऐसा मतलब मैंने पूरी कोशिश की है हर टॉपिक्स को पढ़ने की, और ऐसे बहुत सारी रिपोर्ट्स आई हैं जिनको मैंने निगलेक्ट भी किया है, क्योंकि मैं यहाँ पर ये भी देखता चलता हूँ कि कितनी किसकी इंपॉर्टेंस है। क्योंकि अगर आप सारे ही चीज़ों को कवर करने के लिए लग जाएंगे that should be the then ये कहा जाए फिर तो ओशियंस है इंफॉर्मेशन का, फिर आप उसको कभी भी पूरा नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैंने उसको रिफाइन किया है और मेरा सिर्फ यही मोटिव है कि मैं आपको कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से अच्छा और मैक्सिमम से मैक्सिमम टॉपिक्स को कवर करा पाऊँ। सो हमारे इस वीडियो सीरीज़ को अधिक से अधिक आप लोग शेयर भी करते रहिए। और फिर मैं आपसे ये कहूँगा कि अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसको लाइक ज़रूर करिए। हमारे Channel पर अगर आप नए हों तो डेफिनेटली सब्सक्राइब भी करिए, जिससे कि आपको मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। So thank you all for watching and have a nice day.